सभी किसान साथियों को हमारा नमस्कार। किसान भाइयों, आज हम आप पहुंचे हैं पलवल हरियाणा के अंदर में गुरुजी डेयरी फार्म पे, और जो डेयरी फार्म के ऑनर हैं, जो इसकी देख रेख करते हैं, उनसे हम बात करेंगे कि ये डेयरी फार्म को कैसे मेंटेन करते हैं। और काफ़ी ज़बरदस्त इन्होंने सिस्टम बना के रखा है, जैसे आप देख सकते हैं भैंसों के लिए, और गायें भी हैं, उसमें गद्दा वगैरह भी लगा के रखा है, और जो चारा वगैरह का सिस्टम इन्होंने बनाया काफ़ी बेहतरीन तरीके से बनाया। तो इनसे हम बात करेंगे और जानकारी लेंगे विस्तृत तरीके से। तो पहले सर नमस्कार आपका हमारे YouTube channel Awadh live kheti में। तो आपने ये डेयरी फार्म इतना बेहतरीन और अच्छा मेंटेन किया है, इसके बारे में बताइए। इसके बारे में बताने से पहले अपने डेयरी फार्म का एक थोड़ा हमारे किसान भाइयों को परिचय कराइए। बताइए सर थोड़ा सा डेयरी फार्म के बारे में।
डेयरी फार्म में भैंस बढ़िया है भैया, दूध दे रही है, खान पीन बढ़िया है, खल बिनौला खल है, सरसों की है।
जी जी, तो खर बजौरा का खर वगैरह आप खिलाते हैं, इसमें से मैं देख रहा हूँ ये गद्दा आपने लगाया, इसका क्या काम होता है? इस
ये इससे थन नहीं दबते हैं,
अच्छा, जो भैंसों का और गायों का जो थन होता है वो दबता नहीं है।
वो दबते नहीं हैं, इसमें पक्का नहीं मानती हैं।
जी जी, जैसे मैं चारा की बात करूं अगर, तो चारे में आ, कोई आ, खली वगैरह हो गई, या जैसे आ, वो आ, क्या बोलते हैं पशुआहार वगैरह यूज करते हैं, क्या वो भी आता है?
हाँ वो वो पशुहार आती है, एक फीड आती है जी।
वो कौन सा पशुआहार वगैरह यूज, उसको सब सारा डाल के जो है यूज करते हैं। तो सुबह के टाइम में भैंसों को और शाम के टाइम में, दो टाइम में आप चारा डालते हैं यहाँ।
हाँ सभी दो टाइम दो टाइम।
जी, मैं आपकी भैंसों को भी देखना चाहूँगा, अपने किसान भाइयों को दिखाना चाहूँगा, तो कृपया करके आप अपनी भैंसों को भी हमारे किसान भाइयों को दिखाइए और जानकारी दीजिए कि क्या किस तरीके से दूध वगैरह देती हैं वो। चलें भैंसों के पास।
चलो।
तो किसान भाइयों, अभी हम भैंसों के पास में चल रहे हैं। यहाँ पे लगभग 15 से 20 भैंसें और 2-3 गायें हैं, काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी के हैं। तो सर से हम एक एक करके थोड़ा बहुत जानकारी लेंगे, सारों की तो जानकारी नहीं ले पाएंगे पर थोड़ा बहुत की जानकारी जरूर लेंगे। सर, जैसे मैं ये भैंस देख पा रहा हूँ, ये कौन सी नस्ल की भैंस है, ये थोड़ा हमारे किसान भाइयों को बताइए।
ये भैया मुर्रा में आवे, लेकिन पेवर मुर्रा में इसमें सत्रह किलो दूध है, सत्रह के दोनों टाइम में।
जी, 17 किलो दोनों टाइम में। जी, तो इनका इंश्योरेंस वगैरह भी आप करा के रखते हैं?
हाँ ये इनका इंश्योरेंस भी है।
जी, जैसे दूसरी देख पा रहा हूँ सर, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
हाँ हाँ यहाँ में जी अभी ये ये यहाँ पंद्रह लीटर दूध है।
ये 15 लीटर दूध देती है और सीधी भी है, मारती वगैरह नहीं है ये?
हाँ पंद्रह लीटर दूध है। कुछ नहीं, बहुत सीधी भैंस है।
जी, जैसे दूसरी देख पा रहा हूँ एक, इसके बारे में थोड़ा जानकारी दीजिए हमारे किसान भाइयों को।
ये महीने कहने का मतलब ये मिक्स में है या हाँ या में तेरह चौदह लीटर दूध दे रही, बढ़िया क्वालिटी की भैंस है।
मिक्सचर में है, तो अभी लग रही है कि नहीं लग रही है ये?
अभी ये दूध दे रही, सारी दूध दे रही।
अच्छा, दूध दे रही है, मारती नहीं, बहुत सीधी है ये।
ना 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 मारे ना, बहुत सीधी।
ये दूसरी वाली के बारे में थोड़ा सा बताइए।
ये जी है महेंद्रगढ़ की, इसमें है सत्रह अठारह लीटर दूध है इसमें।
जी, 17 से 18 लीटर दूध देती है।
हाँ
जी, दूसरी देख पा रहा हूँ, इसके बारे में थोड़ा बताइए हमारे किसान भाइयों को।
ये कितना दूध देती है?
ये भैया सात महीना की आगे की है, इसमें आठ किलो दूध है।
जी, आठ लीटर दूध देती है ये।
हाँ अभी भी।
दूसरी एक देख पा रहा हूँ, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है और काफ़ी सीधी लग रही है। इसके बारे में थोड़ा बताइए, इसकी सींग क्यों टेढ़ी होती है ये बताइए थोड़ा सा।
ये कहने का मतलब ये मुर्रा में तो है नहीं, ये दूसरे क्वालिटी की भैंस है।
जी
इसने अपने समय पे सोलह किलो दूध दी है कांटे पे।
जी, सोलह लीटर दूध देती है।
हाँ सोलह लीटर।
जी, जैसे मैं दो तीन गायें देख पा रहा हूँ, इन गायों की क्या क्वालिटी रहने वाली है ये थोड़ा हमारे किसान भाइयों को बताइए।
गाय, ये गाय है जी, ये साहीवाल और जर्सी में मिक्स है।
जी
इसका दूध बहुत शुद्ध होता है, बढ़िया।
जी, काफ़ी बढ़िया। कितना लीटर दूध देती होगी ये?
या में दूध फिलहाल में आज के डेट में पंद्रह लीटर दूध तैयार है।
पंद्रह लीटर दूध देती है।
हाँ जी।
जी, काफ़ी खूबसूरत एक गाय हम देख पा रहे हैं, मुझे लगता है फिजिशियंस मिक्स है, क्या है ये, कैसे?
ये ये भी ऐसा ही ये मिक्स है। ये अभी गाभन है।
अच्छा, गाभिन है ये।
हाँ
जी, और साथ में हम एक दूसरी यहाँ पे भी वाइट कलर में देख रहे हैं, ये भी बताइए थोड़ा इसके बारे में।
ये बछिया है अभी, ये है तीन साल की, तीन साल की बछिया है ये।
तीन साल की बच्चियाँ है। जी सर, बात करते हैं, जैसे आपने इन गायों का काफ़ी अच्छे से देख रेख किया, काफ़ी बेहतरीन तरीके से, तो दूध वगैरह बेचते होंगे। तो जैसे अगर हमारा कोई किसान भाई है, आपसे संपर्क करना चाहता है, जैसे आपके पास पणिया वगैरह भी हैं छोटी छोटी, तो क्या आपसे कोई खरीद सकता है पणिया वगैरह?
हम्म। हाँ हाँ हम बेच देंगे, कोई आवे बेच देंगे, अच्छी नस्ल की बेच देते हैं।
मतलब आपसे कोई खरीद सकता है हमारा किसान भाई?
हाँ कोई, हाँ खड़ी।
और उसको जैसे गौपालन के लिए कोई जानकारी लेना, जैसे गाय कोई पालन करना चाहता है, भैंस पालन करना चाहता है, आपसे जानकारी लेना चाहता है कि कौन सा मतलब चारा खिलाएं पशुओं को, किस तरीके से इनका मेंटेन करें, तो क्या उसकी भी जानकारी हमारे किसान भाइयों को देंगे?
इनको तो भैया हरा, गाय को हरा चारा बहुत अच्छा माना गया है, और भैंसों के लिए ये भी हरा है, लेकिन ये है कि जैसे नहीं हो रहा है तो इनको कैल्शियम है, इससे देने से जो है ना, जैसे हरा नहीं पा रही तो इनको कैल्शियम चाहिए।
जी, और भैंसों के लिए? जी, हरा नहीं पा रही हैं तो इनको कैल्शियम हम दे के जो है मेंटेन कर सकते हैं।
हाँ हाँ जी।
तो अगर हमारा कोई किसान है, अभी नया नया डेयरी फार्म आपकी तरह शुरू करना चाहता है, जैसे आपने इतना बढ़िया मेंटेन किया है, तो क्या वो इसे शुरू कर सकता है?
हम्म।
कुछ कमाई उमाई होती है नहीं होती है?
भैया इसमें कमाई भी होती है, गंवाई भी होती है, दोनों होता है।
मेहनत के ऊपर अगर मेहनत आपने किया, बहुत अच्छा मेहनत
हाँ अगर अपना बढ़िया मेहनत कर लिए तो बढ़िया कमाई है।
जी, अच्छा खासा इनकम जो है जनरेट कर सकता है। जैसे आप बता रहे हैं कोई सत्रह लीटर दे रही, कोई अट्ठारह लीटर दे रही, मुझे नहीं लगता कि बीस रुपये लीटर दूध जाता होगा, कम से कम चालीस रुपये तो जाता ही होगा।
हाँ जी। हमारा दूध जा रहा है भैया पैंसठ रुपया लीटर।
पैंसठ रुपये लीटर दूध आप बेच रहे हैं, तो कम से कम आपकी इस टाइम पे पाँच सात तो लगी रही होंगी अभी भैंसें, सारी दूध दे रही हैं।
हाँ दूध तो सारी दे रही हैं।
तो मैं मान के चलूँ लगभग हंड्रेड लीटर पर डे, सौ लीटर तो जाता ही होगा।
हाँ दो दो, कहने का मतलब एक सौ बीस लीटर दूध जा रहा है।
तो अब मान के चलिए कि 120 लीटर जा रहा है तो कम से कम तीन चार हज़ार रुपये तो पर डे के आ ही रहे हैं। और तीन चार हज़ार रुपये में अगर मैं मान के चलूँ एक हज़ार रुपये, डेढ़ हज़ार रुपये मैं खर्चा कर दूँ इनके ऊपर, तभी तो मेरा पंद्रह सौ बचा।
हाँ हाँ हाँ। हम्म। हाँ जी।
तो अगर मेरा कोई किसान भाई है, अगर वो कोई भी पड़िया या कोई भी बछिया खरीदना चाहता है आपसे, तो आप कोई नंबर वगैरह है वो बता सकते हैं हमारे किसान भाइयों को?
हाँ नंबर है।
बता दीजिए अगर कोई नंबर हो आप तो।
वो वो नंबर लिखा है।
भाइयों, अगर गायों भैंसों का बछड़ा, सॉरी बछड़ी खरीदना चाहते हैं, भैंस की पड़िया खरीदना चाहते हैं तो काफ़ी ज़बरदस्त पड़िया है। जो नंबर अभी दिखाया गया उस पर आप कॉल कर सकते हैं और संपर्क कर सकते हैं। काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी बेहतरीन भैंसें हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कितनी अच्छी और प्यारी लग रही हैं। आप देख सकते हैं, मतलब इनको आप टच भी करिए तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। आज के टाइम में जो भैंसें वगैरह आती बहुत मारती हैं, देखिए मैं छू रहा हूँ कोई दिक्कत नहीं है, अनजान को भी कोई दिक्कत नहीं कर रही है। और आप साथ में देख सकते हैं यहाँ पे ये पड़ियाँ हैं छोटी छोटी, लगभग पाँच सात हैं। तो इसमें से आप अगर खरीदना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पर अभी संपर्क करिए और सर से कॉल कर पे बात करिए, जिसका रेट जो है वो आपको बताएंगे और काफ़ी बेहतरीन और विस्तृत जानकारी देंगे। तो किसान भाइयों, इनको आप खरीद सकते हैं। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो जो चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को जरूर दबाएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे किसी नए किसान भाई को अच्छी जानकारी मिल सके। और अगर चैनल अच्छा लग रहा है तो शेयर जरूर कर दें। तो किसान भाइयों, मिलते हैं कोई नई अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।